नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में मैं करने वाला हूँ IRCTC share का टेक्निकल एनालिसिस। और दोस्तों हम देखेंगे कि इस शेयर में एक धमाकेदार तेज़ी कब आएगी और ये शेयर हमें शॉर्ट टर्म में कौन से टारगेट्स अचीव करता हुआ दिखाई दे सकता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले अगर बात आती है IRCTC share में हमारे रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन की, तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस शेयर में ये वाला जो ट्रेंड लाइन है, ये ट्रेंड लाइन एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। दोस्तों अब ये इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि यहाँ पर आप देखो पहले इस शेयर ने इस जोन में रेजिस्टेंस फेस किया था, उसके बाद इस शेयर में गिरावट आई थी, वापस इस शेयर ने इसी ट्रेंड लाइन पर रेजिस्टेंस फेस किया। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पर भी इस शेयर ने इसी ट्रेंड लाइन पर कई बार रेजिस्टेंस फेस किया और अभी भी ये शेयर इसी ट्रेंड लाइन पर रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि ये जो ट्रेंड लाइन है, ये ट्रेंड लाइन IRCTC के लिए एक बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट रेजिस्टेंस का काम कर रही है। दोस्तों ये तो हो गया रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन। अगर हम बात करते हैं रेजिस्टेंस लेवल की, तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये वाला जो लेवल है, ये लेवल भी एक इम्पॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, क्योंकि दोस्तों पहले इस शेयर ने इधर कई बार रेजिस्टेंस फेस किया है। दोस्तों आइए अब हम देखते हैं इस शेयर में कुछ इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल्स को। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस शेयर में जो इम्पोर्टेंट सपोर्ट है वो है 804 रुपीज़ का लेवल। यहाँ पर आप देखो ये वाला लेवल दोस्तों ये इम्पोर्टेंट है क्योंकि पहले आप देखो इस शेयर ने इस लेवल पर रेजिस्टेंस फेस किया था और जैसे ही ये रेजिस्टेंस ब्रेक हुआ था उसके बाद एक अच्छी तेज़ी आई थी और तेज़ी के बाद जब गिरावट आई तो आप देखो इस शेयर ने इसी लेवल पर सपोर्ट लिया। और दोस्तों यहाँ पर एक बार इस शेयर ने इस सपोर्ट को तोड़ा था तो इस शेयर ने यहाँ पर 743 के लेवल पर सपोर्ट लिया। तो यहाँ पर दोस्तों 804 और 743 ये दोनों लेवल बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। दोस्तों आइए अब हम देखते हैं इस शेयर में कुछ इंपॉर्टेंट टेक्निकल इंडिकेटर्स हमें क्या सिग्नल दे रहे हैं। तो यहाँ पर मैं दो इंपॉर्टेंट इंडिकेटर्स को लगा चुका हूँ। आप देख सकते हो यहाँ पर दोस्तों जो MACD इंडिकेटर है उसमें आप देखो कि MACD में हमें कई दिनों से ऑलमोस्ट लगातार नेगेटिव हिस्टोग्राम जनरेट होते हुए दिखाई दिए थे, पर फाइनली आप देखो MACD में हमें एक बुलिश क्रॉसओवर देखने को मिला है। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हो MACD का हमें एक बुलिश क्रॉसओवर देखने को मिला और इसी के वजह से यहाँ पर ग्रीन कलर के पॉजिटिव कैंडल जनरेट हो रहे हैं, तो ये एक अच्छी बात है। पर दोस्तों अभी भी जो यहाँ पर कैंडल जनरेट हो रहे हैं उनका साइज़ बहुत ज़्यादा छोटा है, तो यहाँ से इस शेयर में और रिकवरी आ सकती है। और दोस्तों अगर हम एम आर एस आई को देखते हैं तो यहाँ पर आप आर एस आई में भी देख सकते हो लगातार एक गिरावट के बाद में आर एस आई में भी हमें रिकवरी देखने को मिली है। तो दोनों इंडिकेटर धीरे धीरे करके रिकवर हो रहे हैं और ये एक अच्छी बात है।
तो दोस्तों अगर बात आती है इस शेयर में खरीदारी करने की, तो मैं इस शेयर को तभी बाय करूंगा जब ये शेयर इस रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट देता है। मतलब दोस्तों अगर ये शेयर एट सिक्सटी रुपीज़ के ऊपर में क्लोजिंग दिखा देता है, मतलब ये वाला जो ट्रेंड लाइन है इसके ऊपर जाता है और उसके ऊपर थोड़ी देर टिक जाता है, तो मैं इस शेयर में खरीदारी कर लूँगा। उसके बाद दोस्तों जो मेरा सबसे पहला टारगेट रहेगा इस शेयर में वो रहेगा नाइन ट्वेंटी नाइन रुपीज़ का लेवल, दूसरा टारगेट रहेगा थाउजेंड रुपीज़ का लेवल और तीसरा टारगेट मेरा रहने वाला है one thousand one hundred fifty rupees का शॉर्ट टर्म में। और दोस्तों अगर हम बात करते हैं इस शेयर में स्टॉप लॉस की, तो यहाँ पर आप एट हंड्रेड रुपीज़ का स्टॉप लॉस लगा सकते हो। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना, क्योंकि इससे मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। और दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और इस शेयर में मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है, क्योंकि ये वीडियो एक एजुकेशनल वीडियो है। धन्यवाद।